Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज का चैप्टर है the lost child. इसको लिखा है मुल्क राज आनंद ने। तो आइए शुरू करते हैं हम इस चैप्टर के question answer. Question number first, what are the things the child sees on his way to the fair? Why does he lag behind? मेले की तरफ जाते हुए रास्ते में बच्चे ने क्या-क्या चीज़ें देखी और वो पीछे क्यों रह जाता है? तो इसका आंसर है the things the child sees on his way to the fair are toys, dragonflies, black bees, a shower of young flowers, sweet meat shop, flower seller, balloon seller, snake charmer, round about, etcetera. He is lagging behind because he is repelled, fascinated by all the above mentioned things. He sees on his way, he stands there looking at all these beautiful things. यानी कि मेले में वो जाते हुए रास्ते में आप तो जानते हैं कि क्या-क्या चीज़ें देखता है, जैसे कि खिलौने और वो छोटे-छोटे कीट पतंगे जो होते हैं वो, तितलियाँ, काली मक्खी, ताज़े फूलों की बौछार, जहाँ वो अपने पेरेंट्स के साथ बैठता है और उसके हाथों में बहुत सारे ताज़े ताज़े फूल गिरते हैं और वो उनको पकड़ने की कोशिश करता है और वो इकट्ठे भी कर लेता है। और मिठाई की दुकान देखता है, फूल बेचने वाला, गुब्बारे बेचने वाला, सपेरा और वो बड़ा सा झूला जिसको यहाँ राउंड अबाउट कहा गया है। और वो पीछे रह जाता है क्योंकि वो ऊपर जितनी भी चीज़ें हमने अभी बताई हैं आपको, वो सब चीज़ों की तरफ वो अट्रैक्ट हो जाता है और इन सभी चीज़ों को वहाँ देखने के लिए उनके पास जाकर खड़ा भी होता रहता है, जिसकी वजह से वो अपने पेरेंट्स से अलग हो जाता है, यानी पीछे रह जाता है। Question number 2, in the fair he wants many things, what are they? Why does he move on without waiting for an answer? यानी मेले में बहुत सारी चीज़ें वो चाहता है बच्चा, और वो सब चीज़ें क्या हैं। और उसके बाद इसी में पूछा गया है कि वो आगे क्यों बढ़ जाता है बिना किसी आंसर का वेट किए बगैर। तो इसका आंसर है in the fair he wants many things as toys, sweets, a garland of gulmohar and a balloon. He moves on without waiting for an answer because he knows as he begs that he would be heeded. His parents will only say that he is greedy, things are cheap and he is too old to have the things.
It means that he can see the old cold stare of refusals in their eyes. यानी कि जो भी चीज़ें वो चाहता है, जैसे कि खिलौने, मिठाइयाँ, गुलमोहर की माला और गुब्बारे और भी बहुत सारी चीज़ें, तो वो उन सब के आंसर की वेट किए बगैर ही आगे चले जाता है। यानी कि वो उन सब, यानी जो भी चीज़ उसकी जो डिमांड्स है इन सब चीज़ों को लेकर, वो बिना उसका आंसर लिए बगैर ही आगे बढ़ जाता है, क्योंकि उसको पता है जो उसकी रिक्वेस्ट है उसको माना नहीं जाएगा, यानी कि उसके पेरेंट्स उसको कभी नहीं स्वीकार करेंगे कि ये सब चीज़ें उसे दिलाएं। तो वो क्या सोचता है कि उसके बाद क्या सोच रहे होंगे कि या तो वो लालची है और या फिर वो चीज़ें उसके लायक नहीं है, यानी कि वो बच्चा उन सब चीज़ों के लिए अभी वो बड़ा हो चुका है। तो ये सब चीज़ों की जो अस्वीकार्यता है, यानी कि जो रिफ्यूज़ल है, वो पहले ही अपने मॉम डैड की आइज़ में पढ़ लेता है, इसलिए वो आगे बढ़ जाता है बिना किसी आंसर का वेट किए बगैर। Question number third, when does he realise that he has lost his way? How have his anxiety and insecurity been described? यानी कि उसने कब महसूस किया कि वो अपना रास्ता भूल चुका है और उसकी जो ये anxiety है और insecurity है, इसका हमें वर्णन करना है, बताना है इसके बारे में कि वो क्या थी। आंसर है, when the child make a bold request to his parents that he want to go on round about. यानी कि वो बच्चा जब बोल्ड रिक्वेस्ट करता है अपने पेरेंट्स से कि उसे उस बड़े से झूले में झूलना है, तब क्या होता है, एंड here no reply, यानी उसे कोई रिप्लाई नहीं मिलता अपने पेरेंट्स का। He realise that he has lost his way, तो उस समय उसको पता चलता है कि वो खो गया है। और वो कैसे, he turns to look at his parents, they are not there ahead of him. He turns to look on either side, they are not there. He looks behind, but there is no sign of them. A full and deep cry rises within his dry throat, and with a sudden jerk of his body, he ran from where he stand, crying real fear. Tears started rolling down from his eyes. His flushed face is convulsed with fear. He feels helpless and runs here and there in all direction. यानी कि जब वो बच्चा राउंड अबाउट जो झूला है बड़ा वाला, वहाँ जब देखता है, कहता है कि मुझे यहाँ झूलना है, तो मतलब उस क्वेश्चन का कोई भी जब आंसर नहीं आता जिसका वो वेट कर रहा होता है आंसर का, तब क्या होता है, उसे लगता है कि लगता है कुछ गड़बड़ है। और जैसे ही वो पीछे मुड़ता है तो देखता है वहाँ उसके पेरेंट्स नहीं हैं, यानी कि वो रास्ता भूल गया है, वहाँ जहाँ उसके पेरेंट्स थे वहाँ नहीं है। अब वो क्या करता है, यहाँ वहाँ देखता है।
अपने पीछे की तरफ मुड़ता है अचानक से, फिर वहाँ भी वो नहीं दिखते, फिर अपने दाएँ बाएँ देखता, वहाँ भी उसे वो उनका कोई साइन नहीं दिखता। अब उसका जो गला है बिल्कुल सूख चुका है डर के मारे, और उसकी चीख निकलती है और शरीर जो है एकदम से झटके से, जैसे होता है ना कि हमसे कोई दूर चला गया जिसे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उसको वो anxiety होना शुरू हो जाती है, बहुत डर लगता है और वहाँ से वो भागना चालू कर देता है यहाँ वहाँ, और उसके आंसू जो हैं बहना शुरू हो जाते हैं और उसका चेहरा जो है बहुत ज़्यादा उत्तेजित रेड सा हो जाता है और वो सोचता है कि मैं अब पूरा हेल्पलेस हो चुका हूँ और वो सभी जगह पर पेरेंट्स को देखना चाहता है, पर वो उसके वहाँ पेरेंट्स वो नहीं होते, यानी कि वो वहाँ से चले गए हैं, यानी वो रास्ता भूल चुका है वो बच्चा। Question number fourth, why does the child lose interest in the things that he had wanted earlier? यानी कि बच्चा जो है उन सब वस्तुओं में अपनी जो रुचि खो देता है, यानी कि जो चीज़ें उसे बहुत पसंद होती है अब वो उन सब चीज़ों की तरफ जो अट्रैक्शन उनको खो दिया है और जिसे वो पहले चाहता था। तो ऐसा क्यों होता है, क्यों ऐसा हुआ कि वो इन सब चीज़ों की जो वस्तुएँ जिनको वो चाहता था उन सब चीज़ों की तरफ उसका अट्रैक्शन था, वो अट्रैक्शन अब कम हो गया है। तो उसका आंसर है the lost child loses interest in the things that he wanted earlier because he had lost his parents. These things have no meaning, no value without his parents. He can't live without his parents. They are all in all for him. यानी कि जो भी चीज़ें थीं जिनकी तरफ उस बच्चे का अट्रैक्शन था, अब वो अट्रैक्शन बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, क्योंकि वो बच्चा अब वो चीज़ें नहीं चाहता, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स से बिछड़ गया है। अब उसे क्या लगता है कि मैं हो गया हूँ गुम और मुझे कोई भी चीज़ नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, अपने माता पिता। और क्योंकि उन सभी चीज़ों की जो वैल्यू है उसके लिए कोई मायने नहीं रखती, क्योंकि सबसे बड़ी जो वैल्यू है अब उसके लिए उसके पेरेंट्स हैं। तो अब वो बच्चा सोचता है कि उसके जो माता पिता हैं उनके बिना वो रह नहीं सकता, इसलिए उसके पेरेंट्स उसके लिए बहुत ज़रूरी हैं उन सब इंटरेस्ट चीज़ों से ज़्यादा जिन चीज़ों में वो पहले इंटरेस्टेड था। वो अपने माता पिता के बिना नहीं रह सकता क्योंकि वो उसके लिए सब कुछ है। तो आइए अब शुरू करते हैं question number five. What do you think happens in the end? Does the child find his parents? यानी कि आपको क्या लगता है कि लास्ट में क्या होता है इस चैप्टर में, क्या उस बच्चे को उसके मॉम डैड मिल जाते हैं? तो आप सभी जानते हैं कि वो बच्चा लास्ट तक जो उस, उस बच्चे को रिस्क्यू करता है जो पर्सन, उसी के साथ होता है, उसको पेरेंट्स अभी तक तो नहीं मिलते। तो इसमें आंसर हम ये लिखेंगे, the ending of this chapter doesn't tell us anything about what happens to the child.
We can only guess that the lost child might have found his parents with the help of the man who rescues him and takes care of him, but this is only a assumption. यानी कि ये कह सकते हैं कि लास्ट में जिस व्यक्ति ने उस बच्चे को बचाया था, मतलब वो भी तो उस बच्चे को बहलाने की कोशिश कर रहा था कि वो बच्चा शांत हो जाए तभी वो उसके पेरेंट्स को ढूंढे। आई होप कि जब वो बच्चे की इस तरीके से केयर कर सकता है तो जाहिर सी बात है उसके पेरेंट्स को ढूंढने में उसकी मदद भी कर सकता है। तो ये सिर्फ एक कल्पना मात्र ही है कि उस बच्चे को उसके पेरेंट्स मिल गए।